इस तरीके से अभी आपने जो है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस से जो क्या बोलते हैं कि जीला परिशत का आठ नौ नमबर सीट से जो आप उमीदवार चुने गए हैं तो मोटे-मोटे तोर पर आपके जो भी दिगर नेता है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के उन्होंने बता ह ही दिया है कि क्या क्या मैंने वह लोग डिवलप करेंगे मैंना कि पार्टी मैनिफेस्टों जो इलाके के लिए है वह बता ही दिया फिर भी आप कुछ मोटे-मोटे-मोटे तोर पर बता दे अगर आपकी आप जीत हासिल कर लेते हैं खुदानाखास अगर आप कामियाब हो जाते हैं तो उसके बाद आप क्या करेंगे मैं जेता इच्छा आमी जेता शौर्ब पोथम में पोर्ते चाहिए ताल पर उना देर जा प्रॉब्लेम आचे जा उना देर रास्ताहटर बाद जा शे प्रॉब्लम गुल आमी दीएम पोजूंग तो पोर चाते पार बो मैम वीरोधी जो भी है वो बुल रहें के कॉंग्रेज का इस बार इतना लेहर नहीं है जितना के तरनमूल और बीजेपी का है इस पर क्या गएंगे आमी बोलची एटा शाध्रोर मानुसेर उठ्षा हो आर शाध्रोर मानुसेर पासे ठाका देखे आमी एटा बोलते पारी जे बार ए ग्वाल पोख़े जातियो कंग्रेस दली निश्ची आर शेटा जे तीनों मूल बोलची तालके जैमन आमादे रुखाने वासिष्टाने आपने इलाके में क्यूंकि अगर जीला परिशस के सीट से लड़ हैं तो कोई एक गाउं या एक या एक इलाका नए काई आंचल है तो इन सभी आंचलों में आपको कैसा मैना सारा मिल रहा भी लोगों का कैसा रुजान मिल रहा आपको है आमी सब जगाई गूर ची एबंग शेखाने गेटा बुष्टे बार ची एबार सभाई कंगरेस के दिवे कारण एतो दिने पाज बच्छरे तीनों मुल के डेखे मानुस बुझेगा छे जे आमा देरे रागे जेनी तीनों मुले नेता चीले तीनी एक दो शिक्खोक आमी एक तर इस्टुटे रहे तार बिरुद्दे बोला आमार मुखर शोभाद आये ना बट आमी एटा बोलबा आमी जा जोनोंगोनेर काचे सुनते पेलाम बास साधरन मानुसर काचे पेलाम पाज बोचरे जीतार परे उने एक बार मानुसर पासे आशें नी तो ए बार जेटा देखा जाचे शेटा आमी भूरे जेने शोभाद शोभाद बोले जेटा जानते पाले हम ए बार जाती हो कौंगरेश दोली 100% गैरेंटी कि आमा देर कौहल पुखर आयाज देगे आमा में बाषनी जीतार परे खिरやってखा जेटार जेटा येले देखा जेटार किरे शोभाद भूसर परे जाकौनी जेती हो पुखर एक दोले हो मानुसर आज़ो कांगे मैं मोह पुख्रिंगे किरे मं कीैसे सोलो खिराए कर लोगन या फिर जो भी जुनियर लेडर है उन्होंने स्वेश्ट कर दिया है आम जंता को कि इंडिया नेशनल कॉंग्रेस की अगर यहां पर जीत होती है ग्वाल पोखर में खास करके तो वह किस तरीके के डेवलोप करेंगे और दुन नीती से किस तरीके से लड़ेंगे इसके उपर सब्सक्राइब करेंगे अगर हम लोग जीत कर आते हैं यहां कॉंग्रेस का जो है पंचायद बनता है कॉंग्रेस का परधान बरता है सबसे पहला काम मेरा होगा मैं मुहम्मद इल्मुदा यह गारांटी के साथ कह सकता हूं कि किसी गड़ी पर जुलुम नहीं होने दूंग किसी जालिम को आगे बनने नहीं दूंगा जुलुम के खिलाब जुलाब हमेशा आवाज उठाता रहां हूं कि जो पंचाय किस तरह के मैंने सरा मिल रहा है कि हमने देखा है कई जगहों पर जो है कई कैंडिडेट्स जो है वीड्रो करके मैंने के सेलेक्शन करवा दिया है तो इस पर क्या कहेंगे और जो आपके वाट से और दूसरी बात ये कि मैं जहां भी जाता हूं अभी वोट मुनें, खास कर मेरे एगेस्ट में कैंडिडेट हुआ है, उसके गावन जाता हु, तो मेरे आगे-पीछे होते तो आपको जो है लोगों के घर घर जाकर उसके पैर पकर कर रोने की जरुवत नहीं पड़ती आप अपने घर में बैठकर भोट मांग सकते थे अभी ये नोबत आ गई है पहले तो बोलता था कि कोई मुकाबला नहीं है अभी नोबत ये आ गई है कि हर घर में जाकर के जो केंडिडेट है मोहमत इल्मुलुदा हाच चाप के निशान को उसी को जो है वोट देकर हम लोग जो है काम्याब कराएंगे जी बहुत बहुत शुक्राइब